दोस्तों क्या आप जानते हैं कि हमेशा लोकोमोटिव में पीछे वाला पेंटोग्राफी क्यों इस्तमाल किया जाता है जानते हैं इस वीडियो में इसका में रीजन ये होता है कि कभी पेंटोग्राफ अगर तूड़ जाता है तो उसका डैमेजिंग पार्ट लोकोमोटिव क च्छत पर ना गिर के पीछे गिरे क्यूंकि लोकोमोटीव की च्छत पर बहुत सारे इलेक्टिकल मेकैनिकल एक्क्यूब्मेंट लगे होते हैं हाला कि चरूत पढ़ने पर आगे वाले पैंटोग्राफ का भी इस्तेमाल किया जाता है आज की वीडियो में बस इतना ही थैंक्स फॉर वाचिंग